अब राजस्थान की खबरें देखें भी और खबरें पढ़ें भी।
कांग्रेस है, पर कांग्रेस तो सर विभाजित लग रही है। गहलोत साहब जिस तरह से पायलट के ऊपर प्रहार कर रहे हैं, बयान दे रहे हैं, बयान पर बयान दे रहे हैं, उनको गद्दार तक बोला, बोल डाला उन्होंने।
ये चुनाव गुजरात का है और गुजरात में कांग्रेस पार्टी गुजरात के नेता सारे एकजुट हैं, ग्रास रूट पे कार्यकर्ता एकजुट है।
लगता है इम्पैक्ट करेगा।
हमने टिकट, टिकटों का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत पारदर्शी तरीके से जो मजबूत उम्मीदवार हैं उनको उतार के किया है। तो आज बहुत अच्छा वातावरण गुजरात के अंदर बना है। हमने जो रोड मैप हमारे पास है महंगाई को कम करने का, बेरोजगारी को कम करने का, भ्रष्टाचार पे अंकुश लगाने का, गुजरात का जो डेवलपमेंट है उसका जो कंसेप्ट हमारे पास है वो आम आदमी के पास डोर टू डोर भिजवाया है।
तो आप कह रहे हैं सही, हमने भी देखा कि जिग्नेश मेवानी साहब मिले भी, उनका इंटरव्यू भी किया, वो भी डोर टू डोर कैंपेनिंग कर रहे थे। पर जिस तरह की बात है, आपको लगता है कि ये अवॉइड की जा सकती थी, क्योंकि इस समय पर जब बहुत चुनाव बहुत करीब हो गया है सर, अब समय बहुत कम बचा है और सचिन पायलट को यहाँ पर नहीं लाया जा रहा, क्या क्या परिस्थितियां बनी?
नहीं, वो हमारे स्टार कैंपेनर है, मैंने उनसे बात की है, उन्होंने कहा है कि मैं आऊंगा।
यहाँ पर आएंगे।
उनके प्रोग्राम पहले भी लगाए थे हमने, लेकिन उस दिन मोरबी ट्रेजेडी हो गई, वो आने वाले थे, सभी हमने प्रोग्राम कैंसिल कर दिए उस दिन जब मोरबी की दुर्घटना हुई।
हुई है उसमें आप देखते हैं गहलोत साहब, पायलट साहब इकट्ठे एक स्टेज पर।
नहीं, एक स्टेज की बात कौन कर रहा है? गहलोत साहब अपना प्रचार पार्टी का कर रहे हैं, सचिन पायलट भी हमारे स्टार प्रचारक हैं, वो भी प्रचार करेंगे। गुजरात के लिए चुनाव हो रहा है, राजस्थान के लिए चुनाव नहीं है ये। और गुजरात में पार्टी एकजुट है और हम मजबूती से दम के साथ इस चुनाव को लड़ रहे हैं।
आपकी बात बिल्कुल सही है सर कि अगले महीने जो चुनाव होना है वो गुजरात का होना है, राजस्थान का नहीं होना। पर राजस्थान की राजनीति तो आपने बेहद करीबी से करीबी तौर पर देखी है, आप मंत्री भी रहे हैं, कैबिनेट मंत्री वहां पर, और राजस्थान में भी अगले साल चुनाव होना है सर, तो कहीं ना कहीं लगता है कि इम्पैक्ट पड़ेगा गुजरात के चुनाव का राजस्थान पर।
देखिए, गुजरात का चुनाव अलग है बिल्कुल, हर राज्य की राजनीति अलग होती है। गुजरात में हम मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं, जैसा मैंने कहा आपको, और जो इश्यूज हमने उठाए हैं, आज बीजेपी घबराई हुई है। प्रधानमंत्री जी पिछले आठ महीने से बराबर गुजरात में बने रहे, गृह मंत्री यहाँ लगातार बने रह रहे हैं, भारत सरकार के सारे मंत्री यहाँ डेरा डाल के बैठे हैं, सारे राज्यों के बीजेपी शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री वो यहाँ घूम रहे हैं। अगर सब कुछ ठीक है, घबराहट नहीं है, तो फिर ये सब करने की जरूरत नहीं थी। यहाँ तो उनकी सरकार है ना, तो मुख्यमंत्री पे भरोसा है तो उनको नहीं आना था। ये कोई देश का चुनाव भी नहीं है, ये गुजरात का चुनाव है। अगर उन्होंने डेवलपमेंट किया है, गुजरात की जनता के साथ न्याय किया है सत्ताईस सालों में, तो फिर घबराहट कैसी?
कह रहे हैं गुजरात में अगर कांग्रेस की सरकार आती है तो पांच सौ रुपए में आप महिलाओं को सिलेंडर देंगे, पर राजस्थान में तो नहीं दे रहे सर आप अभी।
हमने गुजरात के चुनाव में जो वायदा किया वो मैं आपको बता रहा हूं। यहाँ हमने तीन सौ यूनिट बिजली फ्री आम उपभोक्ता को देने की बात की, तीन लाख कर्जा माफ करने की बात की किसानों का, किसानों का बिजली का बिल माफ रहेगा, यहाँ दस लाख का बीमा हर परिवार का होगा, पांच लाख का एक्सीडेंट क्लेम हर परिवार को मिलेगा।
सर, फिर सवाल ये भी पूछा जा सकता है विपक्ष के द्वारा कि भाई ये सारे वायदे आपने राजस्थान में जहां पर आपकी सरकार है वहां क्यों नहीं दे रहे आप लोग?
नहीं नहीं, हमने पूरे किए ना, आपको शायद जानकारी नहीं। दस लाख, दस लाख का बीमा राजस्थान में है, पांच लाख का एक्सीडेंट क्लेम वहां है, निःशुल्क दवा योजना वहां है, निःशुल्क जांच योजना वहां है।
सिलेंडर की तीन लाख,
आप बताइए, बिजली में पचास यूनिट हम फ्री दे रहे हैं वहां, और एक, एक अरे बात तो सुनो यार, एक हजार रुपये किसान के अकाउंट में जा रहा है बिजली के बिल के लिए।
यहाँ आप तीन सौ यूनिट की बात कर रहे हैं।
बयालीस लाख लोगों का जीरो बिल आया राजस्थान में। आप उठा के देखिए फैक्ट। आम आदमी पार्टी दो सौ यूनिट दे रही दिल्ली में, यहाँ तीन सौ की बात कर रही है। तो अगर आज गुजरात के अंदर हम कुछ अच्छा वादा कर रहे हैं तो किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए। और गुजरात का बजट और राजस्थान के बजट, वहां की इकोनॉमी और यहाँ की इकोनॉमी में अंतर है। ये सारे इकोनॉमिस्ट से चर्चा करने के बाद हमने जो वादे किए हैं वो वायदे हम धरातल पे उतारेंगे। ये गुजरात की जनता को भरोसा है।
रघु जी, आप अजमेर से प्रतिनिधि रहे हैं लोगों के और राजस्थान से लंबा आपका नाता रहा है, मंत्री भी रहे हैं आप। आ, क्या लगता है कि फैक्शनलिज्म जो कांग्रेस के अंदर है, गहलोत गुट, पायलट गुट, उसका इम्पैक्ट पड़ सकता है अगले साल के चुनाव?
गुजरात के चुनाव की बात क्यों नहीं करते आप?
मैं
राजस्थान की जब चुनाव होंगे राजस्थान की बात करेंगे।
मैंने पहले वो सवाल आपसे गुजरात के बारे में पूछा,
आज देखिए मेरी बात सुनिए, गुजरात का चुनाव है, राजस्थान का चुनाव आएगा तब राजस्थान की बात करेंगे। आज गुजरात की बात हो रही है और गुजरात में भारतीय भारतीय जनता पार्टी यहाँ पे जो अनुशासित पार्टी कहलाती है, बत्तीस लोग बगावत कर रहे हैं, एक डेढ़ दर्जन लोगों को निकालना पड़ा उनको।
वही सर मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि गुजरात पे इम्पैक्ट पड़ सकता है क्या सर?
और जिसने कल कांग्रेस छोड़ के बीजेपी ज्वाइन की, दूसरे दिन बीजेपी को टिकट देनी पड़ी उसको। इसका मतलब बीजेपी है कहां? आम आदमी पार्टी में भी कांग्रेस के लोग उम्मीदवार, बीजेपी में भी कांग्रेस के उम्मीदवार। इसका मतलब ताकतवर अगर गुजरात में कोई पार्टी है तो कांग्रेस पार्टी है।